नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू World Affairs. मैं हूं Prashant Dhawan. नाउ यहाँ पर आप देख पाओगे ये है Russia के प्रेसिडेंट VladimirPutin. इनकी पर्सनैलिटी की एक साइड है जो बहुत ज़्यादा हार्श है, काफ़ी हद तक आप कह सकते हो क्रूअल भी है, और एक साइड है जो बहुत सॉफ्ट है, काफ़ी हद तक काइंड भी है। जो इनकी हार्श पर्सनैलिटी की साइड है वो आज के समय देख रहे हैं Russia के अलेक्सी नवेल्नी। आपको पता होगा ये वो व्यक्ति हैं जिन्होंने VladimirPutin पे आरोप लगाया था कि इन्होंने बिलियंस का घोटाला किया Russia में, और इनकी लिटरली मैंशन मतलब कैसल्स हैं Russia के अंदर जहाँ पे ये आराम से लग्जूरियस लाइफ बिताते हैं। नाउ ऐसा आरोप लगाने के बाद ये आदमी खुला घूम पाए इसके चांसेस काफ़ी कम थे। तो आज के समय अलेक्सी नवेल्नी जेल में है और कुछ ही घंटों पहले इनकी ये फोटो सामने आई थी। पूरी दुनिया एक्चुअली दंग है कि ये हाल हो चुका है अलेक्सी नवेल्नी का। ये एक्चुअली आज के समय भूख हड़ताल पे हैं इन Russia, और पॉसिबिलिटी यह है कि इनकी जेल में ही मौत हो सकती है। और अगर कोई रशियन इनके लिए प्रोटेस्ट करने के लिए अगर आता है सड़क पर तो उस पर आराम से बीस हज़ार से लेकर पचास हज़ार रूबल मतलब कि रुपीज़ आप कह लीजिए, इसका जुर्माना भी लग सकता है। तो ये तो है देखो VladimirPutin की हार्श साइड, मगर हम इंडियंस हैं, हम लकी हैं कि आज के समय हमें दिख रही है VladimirPutin की सॉफ्ट साइड। और देखो सॉफ्ट साइड इसलिए दिख रही है क्योंकि हाल ही में Russia ने एक कैंपेन स्टार्ट किया है जस्ट फॉर इंडिया, इंडिया को कोविड नाइन्टीन रिलीफ पैकेज देने के लिए। इसके लिए यहाँ पे आप देखोगे ये शब्द यूज़ करते हैं, ये लाइन यूज़ कर रहे हैं यहाँ पर, ये a friend in need is a friend indeed. जो दोस्त मुश्किल के समय काम आता है वही आपका सच्चा दोस्त होता है। और आप समझ सकते हैं कि जो ये लाइन है ये Russia किस कंट्री के लिए इस्तेमाल कर रहा है, ऑब्वियसली यूएसए के लिए। एक बार को जो बाइडन ने काफ़ी टाइम लगाकर वैक्सीन का रॉ मटेरियल एक्सपोर्ट करना स्टार्ट कर दिया इंडिया को, मगर काफ़ी टाइम लगा, काफ़ी गुहार लगानी पड़ी, तो जाकर जो बाइडन को यहाँ पर होश आई कि देखिए इंडिया हमारा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्टनर है, उनकी हेल्प भी करनी है। तो खैर यूएसए को टारगेट करके Russia ने यहाँ पर अपना जो ये कैंपेन है स्टार्ट किया है, और जो पहला बैच है इमरजेंसी ह्यूमैनिटेरियन एड का ये भारत आ चुका है। अब पहला बैच का मतलब क्या है, मतलब कि इन द फ्यूचर और भी बहुत सारे बैच आएंगे। Russia बहुत ही बड़े स्केल पर मदद करने को तैयार है भारत की। और यहाँ पे आप देख पाओगे इस पर एक वीडियो भी है by Kudashev. Kudashev Russian ambassador हैं टू इंडिया, याद रखिएगा इनका नाम, ये बहुत न्यूज़ में थे थ्रू आउट 2020 एंड 21। और यहाँ पे मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा कि भारत के एम्बेसडर कौन है टू Russia, इनका नाम क्या है। कमेंट सेक्शन में इसका आंसर करिए, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के एंड में। और यहाँ पे आप देख पाओगे टोटल 20 टन का मेडिकल इक्विपमेंट Russia ने भेजा इंडिया को, और ये इस एयरप्लेन में यहाँ पे आया है। यहाँ पे आप देख पाएंगे मेडिकल इक्विपमेंट है। इसमें देखो बहुत सारी फार्मास्यूटिकल आइटम्स हैं, oxygen कंसनट्रेटर्स हैं यहाँ पर, लंग वेंटिलेटर्स इक्विपमेंट है जिससे भारत में काफ़ी पेशेंट्स की जान बच सकती है। बेड साइड मॉनिटर्स यहाँ पे हैं, काफ़ी मेडिसिन भी है यहाँ पर जिसमें रेमडेसिविर भी शामिल है। ना आप अगर मुझसे पूछें कि ठीक है Russia ने काफ़ी कुछ हेल्प तो करी, मगर फ्रांस और यूएसए की तुलना में Russia की ओवरऑल हेल्प कहाँ पे खड़ी है? टू बी ऑनेस्ट मैंने काफ़ी डिटेल में पढ़ा है कि Russia ने भेजा क्या क्या है। फ्रांस के सामने काफ़ी कम है। फ्रांस ने तो मैंने आपको बताया oxygen generator plants India को सप्लाई किए हैं जो 10 साल तक चलेंगे, पूरे साल आप उसको यूज़ कर सकते हैं फॉर oxygen. उसके कंपैरिजन में मैं कहूँगा कि किसी कंट्री ने वैसा कोई इक्विपमेंट भेजा नहीं है। हाँ, USA in terms of overall quantity France से आगे निकला है। यूएसए का जो टोटल इक्विपमेंट भारत को मिलेगा उसकी वैल्यू है 100 मिलियन डॉलर्स। फिर जो रॉ मटेरियल है वो तो अपने आप अलग चीज़ है। तो ओवरऑल मैं कहूँगा देखिए रशिया की हेल्प हालांकि टाइम से आई है, जल्दी आई है, मगर वैल्यू के हिसाब से आप अगर देखो तो ये फ्रांस और यूएसए से थोड़ा सा पीछे है। इस सब के अलावा देखो VladimirPutin ने एक फ़ोन कॉल भी करी हमारे प्राइम मिनिस्टर को, और फ़ोन कॉल के दौरान एक बहुत ही इंपॉर्टेंट निर्णय लिया गया। और यहाँ पे आप देख पाओगे पीएम मोदी ने ओपनली इस डेवलपमेंट की ट्वीट करी है। यहाँ पर ये कह रहे हैं कि President Putin and I have agreed to establish two plus two ministerial dialogue. ये देखो एक ऐसी चीज़ है जिसको लेकर रशिया चाहता था कि कुछ आगे डेवलपमेंट हो, इंडिया यहाँ पर मान जाए कि टू प्लस टू Meeting हो भारत और रूस के बीच में। इंडिया ने काफ़ी लंबे समय तक ये प्रपोजल टाल दिया। अब फाइनली जब पेंडेमिक में हम देख रहे हैं कि रशिया की तरफ से हेल्प आई है, तो हमने यहाँ पे जो ये प्रपोजल है ये एक्सेप्ट कर लिया है। ये देखो एक बहुत ही बड़ी बात है। अब यहाँ पे आप कहेंगे क्या टू प्लस टू में होता क्या है? आ, होगा ये देखो कि रशिया के विदेश मंत्री जो उनके रक्षा मंत्री हैं, इनकी Meeting होगी हर साल भारत के विदेश मंत्री रक्षा मंत्री के साथ। अच्छा, इसमें क्या खास बात हो गई? देखो खास बात यह है कि इंडिया ने जो टू प्लस टू डायलॉग है ये रखा था सिर्फ क्वाड के लिए। सोचने वाली बात है। अभी के लिए आप अगर देखो तो भारत का जो भी टू प्लस टू डायलॉग है ये होता है यूएसए के साथ, जापान के साथ, ऑस्ट्रेलिया के साथ, यहाँ तक लिमिटेड था। इवन फ्रांस के साथ भी हमारा कोई भी टू प्लस टू डायलॉग नहीं है, even though both the countries are very close. मगर रशिया ने यहाँ पर यह प्रस्ताव रखा और मेरे हिसाब से देखो जिस तरीके से यूएसए ने देरी लगाई है हेल्प भेजने में, जापान ऑस्ट्रेलिया से उस टाइप की हेल्प आई नहीं है जितनी हमको उम्मीद थी। I think ये सब देखते हुए इंडिया ने फाइनली डिसाइड किया है कि हम क्वाड को थोड़ा सा झटका देंगे। इससे कहीं से भी ये मत एज्यूम कर लेना कि क्वाड टूट गया, क्वाड की Meeting नहीं होगी। इंडिया ने बस हल्का सा झटका दिया है क्वाड को रशिया के साथ ये two plus two meeting setup करके। एक्चुअली क्वाड को फिर भी ये झटका कम लगेगा, ये झटका सबसे ज़्यादा लगेगा यूएसए को, क्योंकि जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि जो बाइडन के अंडर यूएसए बहुत अग्रेसिव है टुवर्ड्स रशिया, तो ऐसे टाइम में रशिया के साथ वही मैकेनिज्म डेवलप करना जो बाकी क्वाड कंट्रीज के साथ है, इससे देखो भारत ने भेजा है एक direct message to the US. Now फिर आती है तीसरी डेवलपमेंट। जी हाँ, तीसरी डेवलपमेंट भी है यहाँ पे, ये सबसे इंपॉर्टेंट है बाय the way. देखो रशियन मेड जो वैक्सीन है स्पुतनिक वी, जो कोविड नाइन्टीन के लिए वैक्सीन है, ये भारत ने इमरजेंसी यूज़ के लिए अप्रूव कर दी है। अब क्या होगा कि इसकी बहुत ही बड़े स्केल पर मैन्युफैक्चरिंग होगी इन इंडिया, ये सबको पता था, काफ़ी पुरानी न्यूज़ है। अब यहाँ पे तय कर लिया गया है कि 850 मिलियन डोजेस भारत में प्रोड्यूस की जाएगी। इसमें कई डोजेस मोस्ट प्रॉब्ली हम एक्सपोर्ट भी करेंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यह है कि ऐसा नहीं है कि रशिया बस जो यहाँ पे फॉर्मूला है ये हमको थमा देगा और हम बस उसकी जो कॉपीज है ये प्रोड्यूस करेंगे। रशिया ने यहाँ पर यह कहा है कि इंडिया में जो वैक्सीन प्रोड्यूस होगी उसको हम फंड भी करेंगे।
क्या है कि Russia का खुद का एक सॉवरन फंड है जिसको ये कहते हैं रशियन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट फंड। ये एस्टैब्लिश किया गया था 2011 में। ये आप कह लीजिए Russia को कहीं भी लोन देना होता है या फिर इन्वेस्टमेंट करनी होती है तो ये करते हैं इस फंड के ज़रिए। तो ये लोग अब क्या करेंगे कि जो इंडियन कंपनीज हैं उनके साथ पैसा इन्वेस्ट करेंगे, दोनों यहाँ पर रशियन फंड और भारतीय कंपनी मिलकर वैक्सीन बनाएंगे और वैक्सीन सेल करके जो भी प्रॉफिट होगा दोनों एंजॉय करेंगे। और Russia ने देखो बहुत सोच समझ के अपना फंड यहाँ पे यूज़ किया है, क्योंकि इससे पहले आप अगर देखो तो जो बाइडन ने भी ये कहा था कि जो DFC है यूएसए का इंटरनेशनल डेवलपमेंट फाइनेंस कॉर्पोरेशन, इनकी नीति भी काफ़ी हद तक सेम है। इन्होंने ये कहा है कि ये लोन देंगे इंडियन कंपनी बायो ई को और फिर बायो ई बनाएगी भारत में जॉनसन एंड जॉनसन की वैक्सीन। तो ऑलमोस्ट सिमिलर मॉडल पे Russia कह रहा है कि हम भी पीछे नहीं है, हमारे पास भी अपना फंड है, हम भी इंडियन कंपनीज में यहाँ पे इन्वेस्ट करेंगे पैसा और आप लोग बनाओ स्पुतनिक वी वैक्सीन। तो ये स्टेप भी देखो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बेसिकली आप जो पूरी फोन कॉल देखो VladimirPutin और नरेंद्र मोदी की, उसमें ये बात साफ दिखती है कि इंडिया Russia की जो पार्टनरशिप है जो बीच में कुछ हद तक आप कह सकते हैं कमज़ोर पड़ गई थी, इसको री इनविगोरेट करने की बात की गई है। VladimirPutin ने यह कहा है कि मैं बहुत एक्साइटेड हूँ इंडिया को विजिट करने के लिए। और मैं आपको ये बता दूं कि एक बार टू प्लस टू सेटअप हो गया इंडिया और Russia के बीच में, तो इससे देखो दोनों कंट्रीज़ के रिलेशन बहुत स्ट्रांग होने वाले हैं इन वेराइटी ऑफ फील्ड्स, ना सिर्फ डिफेंस की फील्ड में, इवन बिजनेस की फील्ड में, कॉमर्स की फील्ड में, क्योंकि देखो इससे ओपन होती है बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़, गवर्नमेंट डायरेक्टली बात कर पाती है, हर साल एक प्रॉपर मैकेनिज्म डेवलप होता है। तो अगर आप एक फ़ैन हैं इंडिया Russia रिलेशंस के तो ये काफ़ी अच्छी न्यूज़ है आपके लिए। और फाइनली यहाँ पे मैं ऐड करना चाहूँगा कि भारत के एम्बेसडर कौन है टू रशियन फेडरेशन, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट एग्जाम पर्सपेक्टिव से। तो देखिए सही आंसर यहाँ पे है डी बी वेंकटेश वर्मा। यहाँ पे आप देख पाएंगे ये फोटो है इनकी, the Indian ambassador to Russian Federation. और फाइनली यहाँ पे मैं ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, चाहे SSC, bank, UPPSC, IIT, GATE, आप परचेज कर सकते हैं Unacademy के कोर्सेज। सिंपली जाओ Unacademy डॉट कॉम पे, मगर जो ये प्राइस है ये भी मत कर देना, यूज़ करिए यहाँ पर कोड PD10 और ये होगा आपका discounted price after using the code. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.